Photoshop पर animation animation animation. मैं उम्मीद करता हूं काफ़ी लोगों ने इसके बारे में सुना होगा कि Photoshop पर भी एनिमेशन होता है, और जिन्होंने नहीं सुना तो चौंकी मत, जी हाँ होता है, बेसिक लेवल का ही होगा लेकिन होगा। कैसे होगा देखेंगे हम लोग इस वीडियो में।
लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाएं और हमारे वीडियोस का लाभ उठाएं। सबसे तेज।
दोस्तों ज़्यादातर टाइम क्या होता है कि हम Photoshop पर एडिटिंग करते हैं, फोटो एडिटिंग करते हैं, कलर करेक्शन करते हैं, कटआउट निकालते हैं, एक फ़ोटो से उसका बैकग्राउंड रिमूव करते हैं, उसका जो आपका टेम्परेचर है, कलर करेक्शन है, ब्राइटनेस वगैरह कम करते हैं और रिसाइज करते हैं फ़ोटोज़ को। लेकिन एनिमेशन भी होता है Photoshop पर, ये कई, कई सारे लोगों को नहीं पता है। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, डर डरिएगा मत इससे, क्योंकि ऐसा सुनने में लगता होगा कि Photoshop पर एनिमेशन कैसे होता है यार, फोटो एडिटिंग तो सिंपल सा है, डरने की कोई बात नहीं, बहुत ही सिंपल है। दो से तीन मिनट में आपका एनिमेशन हो जाएगा। मैं बता रहा हूँ कैसे होगा, ध्यान से देखिए, दो तीन बार रिपीट कीजिए इस प्रोसेस को और आराम से आप भी एनिमेशन कर सकते हो। चलिए देखते हैं।
Hello Friends, आज हम देखेंगे कि हम Photoshop को यूज़ करके सिंपल तरीके से पाँच मिनट के अंदर कैसे एनिमेशन क्रिएट कर सकते हैं, एक एम पी फोर फॉर्मेट में एनिमेटेड वीडियो बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और हाँ, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अभी कर लीजिए। तो दोस्तों अभी हम देखेंगे कि Photoshop में सिंपल तरीके से एनिमेशन कैसे किया जाता है। हम क्लिक करेंगे फाइल पर, अब यहाँ पर न्यू पर क्लिक करेंगे, कंट्रोल एन भी दबा, दबा सकते हैं आप। यहाँ पे हम अपने मन पसंदीदा हाइट और विड्थ सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं social media के लिए बना रहा हूँ और social media का हाइट और विड्थ रेशियो वन इस टू वन होता है, इसलिए मैं वन ज़ीरो एट ज़ीरो हाइट रखूँगा और वन ज़ीरो एट ज़ीरो ही विड्थ रखूँगा। सेवेंटी टू रेजोल्यूशन है जो कि स्टैंडर्ड वेब रेजोल्यूशन होता है। ओके पर क्लिक करूँगा मैं। दोस्तों कभी भी बिना किसी आइडिया के एनिमेशन शुरू मत कीजिएगा। अगर आप वर्क स्पेस पर आकर सोचने लगे कि मुझे क्या करना, मेरा कैरेक्टर कैसे एंट्री लेगा, कैसे एग्जिट लेगा, तो बहुत सा टाइम बर्बाद हो जाएगा। जैसे कि मैंने अभी सोच रखा है कि मुझे क्या एग्जैक्टली करना है, एनिमेशन कहाँ से शुरू होगा, कहाँ पर ख़त्म होगा, तो मैं काफ़ी टाइम सेव करने वाला हूँ यहाँ पर। तो देखिए दोस्तों, मैं बैकग्राउंड वाइट रखूँगा। मैंने पहले से एलिमेंट्स रेडी रखे हैं जो मुझे एनिमेट करने हैं। मैं Photoshop का एक आर्टिस्टिक आइकन वर्क स्पेस पर ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ।
अब आइकन आ चुका है, इसको मैं अपने मनपसंद साइज़ के हिसाब से एडजस्ट करूँगा। तो ये साइज़ मुझे सही लग रहा है तो मैं इसको छोड़ दूंगा, यहाँ पे सेंटर पर रखता हूँ इसको। दोस्तों मैंने जो आइडिया सोचा हुआ है एनिमेशन के लिए, उसके लिए मुझे चार और कॉपीज़ बनाने पड़ेंगे इसी आइकन के। तो मैं यहाँ पे न्यू लेयर क्रिएट करूँगा, कॉपी लेयर करके ऐसे चार लेयर और बनाऊँगा मैं। तो दोस्तों चार और लेयर्स क्रिएट हो चुके हैं I guess. तो टोटल पांच लेयर है, एक सेंटर पे और बाकी जो चार लेयर्स है उनको मैं एडजस्ट करूँगा। अब ये मैंने यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लिया। अब मैं एक्सट्रीम राइट पर एक आइकन का कॉपी रखूँगा। सिमिलरली मैं आइकन का दूसरा कॉपी एक्सट्रीम राइट लेफ्ट पे रखूँगा। एक मैंने राइट पे रखा हुआ है, एक लेफ्ट पे रखूँगा। मैं आपको बताते जाऊंगा कि एग्जैक्टली मैं क्या करने जा रहा हूं। इसके बाद दो और कॉपीज बचे हैं, उनको मैं आ, थोड़ा सा राइट शिफ्ट करूंगा एक को, और दूसरे या लास्ट कॉपी अगर आप कह सकते हैं उसको मैं थोड़ा सा लेफ्ट में शिफ्ट करूंगा। ये सारे लेयर्स एडजस्ट हो चुके हैं मेरे हिसाब से। ये वाला जो लेयर है पहला वाला, ये सेंट्रल लेयर है, इसको मैं एज इट इज रखूंगा। उसके नीचे आते हैं, ये दूसरा लेयर है जो कि एक्सट्रीम राइट पे है, इसकी ट्रांसपेरेंसी मैं या ओपेसिटी कह सकते हैं, इसको मैं 50% करूंगा। ये 50% हो चुका है। इसके बाद एक्सट्रीम लेफ्ट पे जो लेयर है उसकी ट्रांसपेरेंसी भी मैं 50% करूंगा। ये भी हो चुका है। अब जो थोड़ा सा राइट साइड में शिफ्ट हुआ लेयर है ये वाला, इसकी ट्रांसपेरेंसी मैं 75% करूंगा। आपको जैसा भी ऐड एनिमेशन बनाना है आप उस हिसाब से एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं। अब लास्ट जो लेयर है, जो लेफ्ट थोड़ा सा आ, साइड किया हुआ है, इसकी ट्रांसपेरेंसी भी मैं 75% करूंगा। ये भी एडजस्ट हो चुका है। अब दोस्तों क्या करना है, मुझे एक एलिमेंट और ऐड करना है जो कि मैं टॉप मोस्ट लेयर पे रखना चाहूँगा। ये आप कलरफुल बबल्स देख रहे हैं, इसको मैं यूज़ करूँगा यहाँ पर सबसे ऊपर। आप जैसे जैसे वीडियो पूरा देखते जाएंगे आपको पता लगेगा एग्जैक्टली मैं क्या कर रहा हूँ या किस तरह से मैंने आइडिएशन किया हुआ है अपने एनिमेशन का।
सेम इमेज को मैं कॉपी करूँगा और इसको नीचे ले आऊँगा। ठीक है, ये आ चुका है। अब दोस्तों क्या होगा, जो सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप है उससे पहले मैं क्या करना चाहूँगा कि मुझे सबसे पहला फ्रेम एनिमेशन का क्या रखना है ये डिसाइड करना पड़ेगा। एनिमेशन और कुछ भी नहीं, बस कुछ फ्रेम्स का कॉम्बिनेशन होता है। यानी कि अगर आपके पास 20 फ्रेम्स हैं, अलग-अलग 20 फ्रेम को आप कंबाइन करते हो तो एक वीडियो बन जाता है वो। तो वीडियो का भी पहला फ्रेम जो है वो मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ, तो मैं दोस्तों सारे लेयर्स को ऑफ करके राइट साइड का जो photoshop का ऑप्शन है जो कि सेवन, जो कि एक्चुअली 50% आपका ट्रांसपेरेंट है, या फिर लेफ्ट साइड का जो photoshop ऑप्शन है जो कि 50% ट्रांसपेरेंट है, उसको मैं सबसे पहले फ्रेम में दिखाना चाहता हूँ। तो ऐसा ही करते हैं, एडजस्टमेंट कर लेते हैं, बाकी लेयर्स को हम ऑफ कर देंगे और जो काम की लेयर्स है उसको हम ऑन रखेंगे। तो इसको मैं रखना चाहूँगा, बाकी सबको मैं ऑफ कर दूंगा। अब दोस्तों हम विंडो पर जाएंगे और टाइमलाइन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों क्रिएट फ्रेम एनिमेशन है, इस पर आप क्लिक करो तो पहला फ्रेम आपका बन चुका है यहाँ पे। अब यहाँ पे नीचे आप टाइम्स डिसाइड कर लो कि कितने टाइम के लिए उस ऑब्जेक्ट को या उस फ्रेम को आप स्क्रीन पर दिखाना चाहते हो। तो आइडियली मुझे 0.1 सेकंड सही लगता है तो मैं उस पर क्लिक करूँगा। नेक्स्ट फ्रेम पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ये नेक्स्ट फ्रेम का है। अब इस फ्रेम में मुझे ये वाला photoshop का आइकन नहीं दिखाना है तो इसको मैं यहाँ पे ऑफ करूँगा। मुझे एक्सट्रीम राइट वाला photoshop का ऑप्शन दिखाना है तो इसको मैंने ऑन रखा है। अगले फ्रेम पर मैं जाऊंगा तो मुझे ये भी नहीं दिखाना है, मुझे एक्चुअली मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे ऑन करके, जो 75% वाला ट्रांसपेरेंसी वाला आइकन था वो दिखाना है। फिर मैं अगले फ्रेम पे जाऊंगा तो मुझे लेफ्ट साइड वाला 75% ट्रांसपेरेंसी वाला आइकन दिखाना है। तो चार फ्रेम्स मेरे हो चुके हैं। अब पांचवें फ्रेम में मैं सेंट्रल जो photoshop का आइकन था वो दिखाना चाहता हूँ, बीच में जो था। अब अगला फ्रेम जो है छठा फ्रेम, उसमें मैं कलरफुल बबल्स का ऊपर वाला एलिमेंट दिखाना चाहता हूँ, यानी कि आ, ये वाला।
अब इसके अगले फ्रेम में मैं नीचे वाला दिखाना चाहता हूँ और ऊपर का बबल जो भी आपका कलरफुल ये बबल्स है ये ऑफ कर देता हूँ मैं। अब सेम प्रोसेस मैं रिपीट करूँगा, एक बार ऊपर का बबल आएगा, एक बार नीचे का बबल आएगा। तो अगले फ्रेम में मैंने ऊपर वाला बबल शो किया है और नीचे वाला ऑफ कर दिया है। फिर अगले फ्रेम में मैंने नीचे वाला बबल ऑन किया है, ऊपर वाला ऑफ कर दिया है। इस प्रोसेस को मैं तीन चार बार रिपीट करूँगा ताकि वीडियो की जो लेंथ है वो थोड़ी सी लंबी हो जाए, क्योंकि जैसा मैंने कहा था एक वीडियो फ्रेम से ही बना होता है और जितने फ्रेम्स रहेंगे वीडियो उतनी लंबी रहेगी। तो एटलीस्ट आप तीन चार सेकंड का अगर वीडियो बनाना चाहते हो तो कुछ फ्रेम्स आपको यहाँ पे बनाने पड़ेंगे। तो दोस्तों ये हमारा शायद हो चुका है, एक बार हम प्ले करके देखेंगे। और यहाँ पे जो वंस ऑप्शन है इसको मैं थ्री टाइम्स कर देता हूँ, यानी कि लगातार ये तीन बार प्ले होगा। अब एक बार देख लेते प्ले करके एनिमेशन कैसा बना है। तो दोस्तों है ना कूल। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आ, बताया था, इसको मैं, ये जिप फाइल है, ये जिप में सेव होगा अगर आप photoshop से सेव करोगे। इसको एम पी फोर में कन्वर्ट करने के लिए मैं एक सिंपल सा टूल बताऊंगा, लेकिन उससे पहले इसको सेव कर लेते हैं। हम फाइल पर जाएंगे, सेव फॉर वेब पर क्लिक करेंगे। सेव या सेव एज पे क्लिक नहीं करना है, हमेशा याद रखना सेव फॉर वेब पर क्लिक करना अगर आपको जिप फाइल रेंडर करना है तो। तो यहाँ पे छेड़खानी नहीं करनी है हमें, सीधे सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है और जिस फोल्डर में आप चाहें उसको आ, सेव कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा animation in photoshop, इस फाइल का नेम मैंने कर दिया है और इसको यहाँ पे सेव कर दूंगा मैं, ठीक है। तो ये जिप फॉर्मेट में सेव हो चुका है। अब आ, इसके बाद का जो स्टेप है, आपको जिप फाइल अगर यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं एज इट इज़, या आपको अगर एम पी फोर बनाना है तो मैंने वीडियो की शुरुआत में जैसे बोला था एक बोनस टिप मैं आपको दूंगा, वो मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो साइट मैंने ओपन किया है इसका नाम है ई जेड जिप डॉट कॉम। यहाँ पे आप जाएंगे जिप टू एम पी फोर वाले टूल पर, तो यहाँ पे क्या होगा कि आप जिप फाइल चूज़ कर सकते हैं और वो एम पी फोर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मैं चूज़ फाइल पर क्लिक करता हूँ यहाँ पे, और जो मैंने जिप का फाइल अभी अभी photoshop से क्रिएट किया था उसको मैं सेलेक्ट करूँगा उस फोल्डर से।
तो ये रहा दोस्तों, ये हमारा जिफ फाइल है, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब मैं अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे मैक्सिमम आप 35 MB तक का जिफ अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा जिफ फाइल जो है वो अपलोड हो रहा है आई गेस। तो दोस्तों ये अपलोड हो चुका है, ये देखिए। अभी मैं इसको कन्वर्ट जिफ टू MP4 वाले बटन पर क्लिक करूंगा। अभी पलक झपकते ही जिफ से MP4 में क्रिएट हो जाएगा और ready to use MP4 video आपका बन जाएगा, जिसको आप सीधा सीधा social media पर यूज़ कर सकते हैं या फिर वीडियो एडिटर में जाके उसको उसमें म्यूज़िक लगा सकते हैं आप मन पसंदीदा, या फिर वॉइस आप ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा MP4 आउटपुट। एक बार हम चेक करेंगे कि हमारा वीडियो कैसा बना है। प्ले करते हैं। ये वीडियो काफ़ी छोटा बना है। आप उसी समय या तो उसको जब photoshop पर हम बना रहे थे और भी फ्रेम्स ऐड कर सकते थे, या फिर इसी वीडियो को आप कोई भी ऑनलाइन लूप मेकर टूल से लूप में बना सकते हैं। 3 बार, 4 बार, 10 बार, जितनी बार आपको दिखाना है ये एनिमेशन। अगर आपको डाउनलोड करना होगा इस एनिमेशन को MP4 फॉर्मेट में, तो 3 डॉट बने हुए आपके राइट साइड में, वहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आपको दिखेगा। ये रहा सबसे ऊपर, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके कंप्यूटर पर ये डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों था ना आसान photoshop पर एनिमेशन करना।
तो दोस्तों photoshop पे एनिमेशन, ये वीडियो मेरे ख्याल से आपको काफ़ी इसने मदद किया होगा। आप, आप इसे ट्राई कीजिए, घर पर बनाइए, 2-3 बार ट्राई कीजिए, आप भी प्रो हो जाओगे। बहुत ही ईजी है। आपने जैसा कि देखा मैंने सारा कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है काफ़ी सिंपल तरीके से। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कृपया कर लाइक करें, कमेंट करें, ज़रूर कमेंट करें, बताएं मुझे ये आपको कैसी लगी और आप आगे क्या देखना चाहते हैं इससे रिलेटेड, या और भी कोई टिप्स या टेक्निक आप जानना चाहते हो तो। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। आज के लिए इतना ही, टाटा।